नमस्कार, मैं मयंगोड़। वर्दमान महावीर खुला विश्व विद्याले के व्यक्षान श्रंकला में आप लोगों का सागत करता हूं। आज हमारे साथ स्टोडियो में मौझूद हैं वर्दमान महावीर खुला विश्व विद्याले के शिक्षा विभाग के डॉक्टर अखिलिश कुमार। कि आज हम डॉक्टर असने करेंगे विष्ञाषै वो विद्यारति के शिक्षा पर सरड मशुक्त War Center वाले विद्यारतित् stitch आपकी क्या तात्व कर शुनते होंग चाहित हो शुनते हैं सब्सक्राइए का सामानेश पर या है definedileム जिनकी apresentलग नोग थे से अलग होती है और हर विख्ती वस्ता अध्वितिय होता है जो ऐसे współश्ब बालत की कोई असवश्ड परिभासा कहीं पर अपल लख नहीं है लेकिन सामानने अर्थों में विशेस आवा सकता वाले विद्यार्थी कातात पर उन विद्यार्थियों से हैं जिनकी सेक्षी कावा सकताएं सामान या ओसत बालक से घिन्न हैं जैसे अगर उदारण के लिए हम बात करें तो जितने भी निसकताई तो बालक हैं को अब foster society seven такихraj brother a यूप सकते हैं जितने भी गिफिटेड बच्चे य हम अक्या चिरा मानिश rough यूआ यूप युटभी बच्चे में रचिन अत्मक्ता अलग अलग किस्म कीया प्रकार की सब मिला करके यह एक बड़ा ही डाइवर्स ग्रूप है और इसको परिभासित करना सब्दों में बादना बड़ा कठिन है लेकिन फिर भी सुविधा के लिए इसको परिभासित करने का प्रयास किया गया है अगर आप देखें नेशनल कॉंसिल अफेसल एजूकेशन 2014 तो उनके अ इसका कारण कोई अधिकाम सकता है उन वेक्तियों से घृति होती है और आप इस परिभासा को देखें ध्यान से तो इसमें बड़ अच्छे से बताये गया है कि व्यक्ति की विभिन सारी जी एवं या मानसिक छमताओं का सीमित होना जो विभिन सेक्षे क्रिया कलापों में उसकी सहभागिता या मुझसे होने वाले लाव को सीमित कर देती है पहने का मतलब है कि एक ऐसी इस्थिती विभिसेश आव सकता का तात पर है जिसके कारण व्यक्ति की सारी जी क्या मानसिक छमताओं जो है वह सीमित हो गई हैं और सामाने सिक्षन से उनको लाव नहीं हो पा रहा है उनके लिए कुछ विशेश तक्निकों की विशेश सिक्षन क आव सकता है उनकी आव सकता है एक सेक्षी का आव सकता है जो उनकी है वो एक सामाने विद्यारती से एक सामाने वालक से अलग है हाला कि इस परिवासा में एक कमी है कि इसमें यह कहा गया है कि विभिन सारी जी को मानसिक छमताओं का सीमित हो जाना जबकि इससे पहले हमने कि जो गिफ्टेड बच्चे होते हैं जिनकी अती उच आई क्यू होती है यह जो रचनात्मक बच्चे होते हैं जो क्रियेटी बच्चे होते हैं वह भी विशेश आवसक्षण किया हो सकता कई बार होती है इसलिए वह भी विशेश आवसक्ता वाले बालकों में आते हैं जी मैंग जी जैसा कि अभी हमने इसे पहले चर्चा की कि विशेश आवसक्ता का सामाने चाथ पर यही है कि बालक की सेक्षी कावाश सकता जो है वह सामाने या औस बालक से अलग हो उससे भिन हो तो ऐसे में जो सबसे बड़ा समूह है वह निष्वताय। दबालक का समूह जितने भी निष्वताय। तुबालक हैं वह विद्यार्थी हों सब्सक्राइब। वह सभी वुष्वताय। वाले विद्यार्थियों कि स्रेंगे में आते हैं अगर हम अपने P wd कानून की बात करें और जो नया कानून है हमारा कानून को सारे किस प्रकार की इस लिए आएंगे क्योंकि उनकी सेस्षिक अलग हैं वह सामान इस सिक्षा से उतने हो पाते हैं जितना होना चाहिए उतना लावन को नहीं मिल पाता है अगर आप जन्गना 2011 की बात करें कि अगर सिर्फ हम विसेश का वाले विद्यार्थियोंसित में सिर्फ निनसकता जाव-ईक-विद्यार्थियों process है जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि दो करोड अर्शाठ लाख 10,557 वेक्ति जो टोटल है वो निसक्तिता युक्त हैं जिनके लिए अभी आहल फिलहाल में दिव्यांग सब्द का प्रचलन भी बढ़ा है तो आप कह सकते हैं कि हमारे देश में कुल लगभग 3 करो घ्रोड देव्यांग वेक्तियों की जन संख्या है थी सक्षी आवासक्ता है को अड्रर्स करने के लिए इनके स्च्षी कि आतों स्परा करने के लिए इंहें विसेख आवसक्ता वाले विद्यार्थ हिसे एक यह通ीम ट्रोड के संख्या है तो विध्यार्थी जह है या जन्यार्थ है तिन करोड़ की जन संख्या है ये भी अभी जो जन्गन्ना 2011 हुआ उसमें लिए गए परीभासाओं पर जन्गन्ना 2011 में जो परिभासाएं लिगई थी वो उनियस तो पंचानवे के Persons with Disabilities Act के तहत ली गई थी तो यह जो पूरी जन संख्या है यह उन साथ प्रकार के दिव्यांगिता युक्त वेक्तियों का है जैसा कि हमने इससे पहले चर्चा की थी कि ने निसक्त जनाधिकार कानून 2016 में दिव्यांगिता के प्रकार बढ़कर 21 हो गए हैं तो अगर उन सब को एड़ करें तो यह संक्या बहुत बढ़ी होगी संक्या तीन करोड़ से आगे जाएगी तो ऐसे में एक बहुत बड़ा समूह है दिव्यांग्ता विद्यार्थियों का भारत में जिनकी आवसक्ताओं को पूरा किया जाने की जरूरत है और वो सभी विसेशक्ता है जरूरी है पहली जणकना है दिव्यांग विद्यांग विद्यार्थियों में हमारे देश से हुई है और उसमें भी जो परिभासाइं ली गई वो 1995 के कानून से ली गई जिसमें मातर साथ प्रकार की अक्षमताओं का वर्णन है लेकिन अब जब अक्षमताओं बढ़कर के 2016 की कानून में 21 हो गई है तो अब अगली जनगर्णा होगी नेक्स्ट हमारी उसमें यह आएगा कि वस्तुता संख्या कितनी है हमारे देश में दिव्यां के विद्यार्थियों की डॉक्टर साब हमारे देश में वीशेशावशक्तावाले जो विद्यार्थी हैं उनकी शिक् कि आज भी हमारे देश में उतनी जागरुपता नहीं आई है जितनी आनी चाहिए खास करके गाओं में यह कह देते हैं जो विशेशावसक्ता वाले विद्यार्थी हैं इनको पढ़ाया जानने से क्या होगा यह पढ़के क्या करेंगे उनके प्रति एक नकारात्म का भी परिवार में भी और लोगों में भी मौजूद है जिसको दूर किया जानी की जरूरत है जब तक यह नेकारात्म का अविर्थी दूर नहीं होगी तब तक विशेशावसक्ता वाले विद्यार्थियों की सिक्षा में उननती नहीं हो सकती दूसरा जो कारण है जो दूसर नहीं है अभी UNCRPD United Nations Convention on Rights of Persons with Disabilities जिस पर की भारत सरकार ने 2007 में हस्ताक्षर किये हैं और उस कानून के तहत उस अंतराष्ट्रिये संधी के तहत देश के सभी सरकारी भौनों को सुगम में होना आवस्यक है लेकिन अभी तक भी हमारे देश के सारे सरकारी भौन सारे तो पाएं हैं सुगमिता का मतलब यह है कि कोई भी वेगती चाहे वो निसकता यूग तो हो या निसकता यूग तो नहीं हो उसको आसानी से उस भावन की हर भाग में पहुंच हो उदाहरन के लिए आप देखते होंगे कई जगा की सेडिया भी बनी है और उसके बगल में रहम दिया गया है तो यह एक उदाहरन है उसका भावनों को सुगम में बनाने का कि कोई आदमी अगर आता है एवरेज आदमी आता है एक सामाने आदमी आता है तो वो सीडियों से चड़ जाएगा उसकी इच्छा कोई विशेश सावसकता वाले वेक्ती आएगा तो रहम के थू वह इसको भावन ने हर जगह पहुंच है कई आपने देखा होगँ कुः जगह कि सारे रास्ते में हैंड्रे लगा होता है हैंड्र लगाने का परपस इस है कि अगर कोई ने सकता है था है यह विलचेयर पर बैढ़ करकेा आता हो तो वह उस हैंड्रे 혼bway में जहां पर भी ज तो उमीद करते हैं कि आने वाले कुंछ समय में हमारी यह समस्या सायद दूर होगी इसके अलावा रमुख फ्रमुक्स्रा है वह कि विजय को का फ़ोई है बेर की कुछ दिन पहले ये रूल बनाये हैं ऐसे tirem जारी किये हैं कि सभी विध्याल्यों में कम से कम एक विशय सिक्षक होना चाहिए लेकिन आज की तारीक में भी सभी विध्यालय में हला कि हमारे सभी वहने सिख्षक उपलपद नहीं है equipment मात्रा में और जिसकी वजह से समावाइसे सिक्षा में भी उन्हें जो विसेश सहायता चाहिए वो ने सकता विद्यारतियों को विसेश विद्यारतियों को नहीं मिल पाता इसके अलावा माता पिता की नकरात्म का भिरुति भी जिम्यवार है विसेश आसकता वाले विद्यार्थियों की सिख्छा में उन्नती नहीं के लिए कई बार माता पिता यह सोचते हैं कि यह बच्छा तो अब क्या कर सकता है यह बच्छा तो अब समाज का कोई सक्षिक विकास रुख जाएगा संभो नहीं होगा उनको ध्यान देना माता पिता को ध्यान देना आवस्यक है और माता पिता को अवेर कराना भी जरूरी है कि उनके सिख्छा आवस्यक है साथी माता पिता के सहयोग के बिना वस्तुता विसेश आवस्यक्ता विद्यार्थि के सेक्षिक प्रगति होई नींसकती उनकी क्या हर विद्यारथी के सेक्षिक विकास में माथा का एक अहम रोल होता है तो ऐसे में मिसेषासक्तावले विद्यारतियों कि शिक्षां की बात अगर करें, तो उनमें भी माथा पिता की सभागीता अतीह आवज़र सकता है उनमें है विद्यालियों में उप्युक्त संसाधन का अभाव है जैसे अब कोई मानली जे ब्लाइंड बच्चा स्कूल में एडमिशन लेता है तो प्रते के स्कूल में ना तो ब्रेल से रिलेटेड किताबें हैं ना टॉकिंग बॉक्स हैं ना उनके लिए और कोई जैसे लो विद्यालियों में आज भी आवाव है और जिसकी वज़ा से उनकी प्रगति सेक्षिक प्रगति नहीं हो पा रही है इसके अलावा हमारे यातायात के साधन यहीं बड़ा महतुपूर्ण रोल अदा करते हैं बच्चे को भी द्याले जाना है तो कोई नो कोई यातायत का द्राति का साथने लेन पड़ेगा जोकि अगर बहुत पासरोरणम के विद्याले नहीं नहीं होardा हॉन की आज कल उसमें भी परिवeurतन आ रहे हैं आपने ध्यां दिया हो गcoli कि ढ hoped दिरे эк बच चलाई जा रही है वह इन ही घ्यान में रहे हैं तो अभी तक फिर भी जितन होना चाहिए उतना हमारे है यह दायत के साधन विश्य फास्टा वाले विद्यार्तियों के लिए इस वाले विद्यारतियों के लिए उठिम आपका प्रस्ण समिचीन है मैंग जी अभी हमने चर्चा की कि विशेश हासकता इतु विद्यारतियों के सिक्षा में क्या क्या बाधाएं हैं पहली बाधा पर जो हमने चर्चा की थी वह यह है कि हमारे जो भवन हैं सरकारी विद्यालें सरकारी ऑफिसेज हैं वो सुगम में हैं एकसेसेबल नहीं है नहीं सकता है विद्यारतियों के लिए यह सबसे पहला काम तो हमें करना है कि हमें विद्यालियों के भवनों को उनके लिए एकसेसेबल बनाना है उनके लिए सुगम में बनाना है थोड़ा सा हमारे विद्याले के इंफ्रेस्ट्रेक्टिव में पर समाज को परिवार को व्यक्ति को जागरुप करना होगा जब तक यह जागरुपता नहीं आएगी तब तक उनकी शिक्षा जो है उन्नत नहीं हो सकती इस अंदर्प में मैं एक अनुभव सेयर करना चाहूंगा कि जागरुपता की अभी कितनी कमी है हमारे यहां कि जब मैं बीड विशेष शिक्षा का विद्यार्थी था तो किसी अस्थान पर यात्रा के दौरान एक सा यात्री मिले मुझे तो उनसे बाते होने लगी जर्चा होने लगी कि क्या करते हैं आप तो मैंने बताया कि मैं बीड विशेष शिक्षा मानसिक मंदता का विद्यार थी हूँ थोड़ी देर उन्होंने मुझे देखा बड़े गौर से देखा एक दो मिनिट चुप रहे हैं उसके बाद उन्होंने अगला प्रस्ट मुझे किया कि आपको देखे तो ऐसा लगता नहीं कि आपको ऐसी समस् तो आप सोच सकते हैं बाद में मैंने पूछा कि आप क्या करते हैं तुन्होंने बताया कि मैं किसी विद्याले में सिक्षक हूँ तो इसका जागरुकता का अभाव कितना है मैंने ये उतारन इसलिए दिया कि अगर सिक्षक अभी जो हमारे सिक्षक हैं उन्होंने भी जाग रुकता की जरूरत है बिभीन प्रकार के विश्यस आउसकता वाले विद्यार्थियों के लिए जब तक सिक्षक जागरूप नहीं होगा जब तक समाज जागरूप नहीं होगा तब तक विश्यस आउसकता वाले विद्यार्थियों के सिक्षा में अपेक्षित उन्नती हम नह रखे जाने चाहिए जो की inclusive education में समय वैसे सिक्षित हो ऐसे सिक्षक रखे जाने चाहिए साथ ही विशेश सिक्षक भी रखे जा सकते हैं और विद्याले में आगर कम से कम एक एक विशेश सिक्षक का सपना भी हमारा पूरा हो जाता है तो एक बहुत बड़ी उपलब्द होग ही और समय वैसे सिक्षा की और प्रगति का एक बहुत बड़बा सुचक हो गाई है इसके अलावा जो एक ये भी कर सकते हैं कि जैसे पहले विसेस्विटजयायको लेगए बहुत सारे विसेस्विट ज्यैले आज भी चल रहे हैं लेकिन उसके बार हमने चर्च कि हमने कहा कि कि भाई समावेसी सिक्षा होनी चाहिए तो आज की तारीक में विशेस विद्ध्याले के पास बहुत बड़ा infrastructure है या तो वो समावेसी सिक्षा में convert किये जाए या फिर वो उनका जो प्रोहावी कि उप्योग हो सकता है वो यह हो सकता है कि उनको संसाधन विद्ध्याले के रूप में प्रयोग करें जैसे कि सामाने सिक्षकों के प्रसिक्षन जहें विशेस विद्ध्याले की भी उप्युक्तता बनी रहेगी और जितने भी समावेसी विद्ध्याले हैं उनको भी लाव हो सब्सक्राइब और समय में यह को ऊच्छा люб喔 सविस्दों और ब्लाइंड ह WOW विए यह उसको एक रिध्टर मिल जाता है वसको एक्ष्ट्र समय मिल जाता है लेकिन उसमें अई प्रावधान नहीं वहुआ न चाहिए, सारे अक्षमता की आव सकताओं पर विचार करना चाहिए उसके नुसार हमें फ्लेक्सिबल यालचिला मुल्यांकन प्रक्रिया अपनाना चाहिए इसके अलावा स्रिक्षन में विशेश हा सकता कि पूर्थी के लिए सूचना है हम संप्रेशन्ड तक्नीक का प्रहाववावी उसके प्रयोग के बढ़ावद दिया जा सकता है ताकि शिक्षन अधिगम की प्रक्रिया जो है विशेश अप्रक्रियों के लिए सुगम हो सकते इसके अलावा और जो काम हम कर सकते हैं वह है कि उनके लिए सहायक उपकरण या सहायक समगरी उपलब्द कराएं जैसे उनकी जरुरत हो तो विंधालियों में उनके लिए व्यक्तिका सहायता का प्रावधान भी गरें तो इस प्रकार आज हमने देखा कि यह जुछ सवासक्था वाले विद्यार्ति शिस्थे अलग है और समपूर्न लाव नहीं ले पा रहा है जितना आपेक्चित है उससे और ऐसे कई प्रकार हैं विसेश विद्यार्थियों के जिनमें की हमारे गिफ्टेड विद्यार्थी जिनको कहते हैं हमारे रचनातों की विद्यार्थी और हमारे जो निसकता विद्यार्थी हैं वो सभी सामिल हैं विसेश वासकता वाले विद्यार्थियों की स्रेणी में व परमुख समाजी का विवरित्ती जो है उसमें परिवरतन लाने की जरूरत है हमें उसके अलावा विसाज सावसक्ता युक्त विदार्थियों की सेक्षिक बाधायें कौन-कौन सी हैं यह हमने आज देखा और साथ हमने यह भी देखा कि इन सेक्षिनिक आवसक्ताओं की पूर झाल झाल